दार दार सरिये से यूवति की मा को उतारा मोत के घार, तधा यूवति भी हुई गंबी रूप से घायत मैनपुरी जनपत के ग्राम काजगा जिठाना, गिरोर निवासी, नरायनी देवी, पत्नी राकेश, उम्र करीब 40 वर्ष वर्ष वर पुत्री साधना, उम्र करीब 20 वर्ष जो दोनों रात को कमने में एक साथ लेटी थी रात करी 12 वजे के समय, गाउ के ही रहने वाले व्यक्ति संतु पूत्र विजयरवन ने दोनों लोगों के उपर सरीय से वार कर दिया, जिससे महिला की दर्दनाक मौत हो गई तथा, योगती गंभी रूप से घायर हो गई, जिसको उपचार के लिए सेफ़ाई मैडिकल में बढ़ती कराया गया है, घटना की जानकारी देते हुए अपर पुलिस अदिक्षक मदुवन सिंह ने बताया कि जिस व्यक्ति के द्वारा घटना कारित की गई थी, उसकी गिरखतारी कर ली गई है, जिसकी निशान देही पर नुकीला सरीय भी बरामत किया गया था, आज रात में गाउं के ही एक व्यक्ति द्वारा घर में सो रही एक महला को नुक्वीले सरीय से चोट पहुंचा के उसकी मिर्ट्टु कारित की गई है, उस महला के साथ उसकी बीस बरसी बेटी भी लेटी थी जिसे भी चोट लगी है और वो इस समय साफ़ाय में इलाज रह है, उसकी हालत बिल्कुल ठीक है, सूचना मिलने पर बरिष्ट अधिकारियों दोरा, खानत धेक दोरा मोके का मुएना किया गया है, मुकदमा पंजी कर लिया गया है, अभियोक्त जो इस घटना में कारित करने में रहा है, उसकी ग्रिपतारी कर लिए गई है, उसकी निशा ग्रिपत कर अभी उसको नियाले कि समख प्रिश्टत कर उसका रिमांट प्राप लाग जाए।